अगर आप Xiaomi, Redmi and Poco का कोई भी डिवाइस परचेज करने वाले हो रिसेंटली तो आपको कुछ ऐसे टिप्स एंड ट्रिक पते होने चाहिए जिसकी वजह से आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है अपने Xiaomi, Redmi को यूज करते हुए। अभी ये जो मैं वीडियो आपको दे रहा हूँ ये Redmi के Note 13 Pro और Poco X6 Pro के लिए सेम टू सेम होने वाला है और ये सिमिलर फीचर्स आपको Redmi, Xiaomi and Poco के किसी भी डिवाइस में देखने को मिल जाएगा। तो रिसेंटली जो फ़ोन लॉन्च हुआ है उसे अगर आप बाई कर चुके हो या बाई करने वाले हो तो इस वीडियो को देख के आप अपने फ़ोन को काफ़ी अच्छे तरीके से यूज़ कर पाओगे और कस्टमाइज कर पाओगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को और देखते हैं कुछ tips and trick Xiaomi, Redmi and Poco के डिवाइस के लिए, यूजर्स के लिए। फर्स्ट ऑफ ऑल आप देखोगे कि यहाँ पे अगर ऑन स्क्रीन आपका फिंगरप्रिंट सपोर्ट है तो इससे रिलेटेड आपको कुछ शॉर्टकट्स देखने को मिल जाते हैं जो कि आप इसे अपने हिसाब से कस्टमाइज है जो कर सकते हो, जो कि आपको काफ़ी पसंद आएगा। जिसके लिए सिंपल क्या करना है कि आपको सेटिंग में जाना है, उसके बाद यहाँ पे आपको मिल जाता है जो कि पासवर्ड एंड सिक्योरिटी, उसके बाद आपको मिलेगा फिंगरप्रिंट अनलॉक। यहाँ पे आपने जो भी पासवर्ड डाल रखा है वो आप इन कर दो, आपको देखने को मिलेगा एक्स्ट्रा फिंगरप्रिंट सेट करने का जो कि कॉमन चीज़ है। यहाँ पे सेम फिंगरप्रिंट जो है आप इनेबल कर सकते हो ऐप्स लॉक के लिए और बाकी प्राइवेसी प्रोटेक्शन के लिए। और यहाँ पे शॉर्टकट मिल जाता है जहाँ पे आप चाहो तो यहाँ पे आप अपने फिंगरप्रिंट से कुछ शॉर्टकट को एक्सेस कर सकते हो, जो कि काफ़ी अच्छा बेनिफिट आपको देगा। साथ साथ अनलॉकिंग एनिमेशन कैसा होना चाहिए ये चीज़ आप यहाँ पे खुद से चेंज कर पाओगे। जैसे कि यहाँ पे मैं रखूँ तो आप देखो एनिमेशन यहाँ पे चेंज हो चुका है। फिर से मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ चेंज का, तो आप देख सकते हो काफ़ी क्विक अनलॉक हो रहा है, बट आपको ये एनिमेशन दिख रहे होंगे। चलिए मैं आपको फिर से एक बार दिखाता हूँ। तो देखो ये किस तरीके से चेंज होते हैं। उसके बाद आपको अनलॉकिंग के टाइम पे वाइब्रेट होना चाहिए या नहीं फ़ोन के अंदर, वो चीज़ें सेट कर सकते हो ताकि अनलॉक हो तो आपको पता चले। लो लाइट में आपका जो फिंगरप्रिंट आइकन शो करता है वो भी आपका लो हो या नहीं, वो भी आप यहाँ से एक्टिवेट है जो यहाँ से कर सकते हो, तो ये भी अच्छी चीज़ है। उसका show fingerprint icon when screen is off, यानी आप चाहते हो कि ऑफ करने के बाद आपका फिंगरप्रिंट आइकन शो होता रहे तो वो आप रख सकते हो। अदरवाइज आपकी प्रैक्टिस हो चुकी है तो आप डायरेक्ट उसे हटा भी सकते हो, जैसे कि मैंने अभी यहाँ पे हटा दिया था। तो ये काफ़ी अच्छे फीचर्स आपको मिलते हैं जो कि शॉर्टकट के रूप में आप इसे यूज में ला सकते हो। साथ ही साथ आप एक साथ दो फेस आईडी ऐड कर सकते हो, अगर आप कपल्स हो तो खुद का और फिर अपने पार्टनर वगैरह का या फिर फैमिली मेम्बर का। तो यहाँ पे दो आप फेस आईडी सेट कर सकते हो ताकि दो लोग इसे आसानी से एक्सेस कर पाए विदाउट फिंगरप्रिंट या लॉक स्क्रीन पासवर्ड डाले हुए। साथ ही साथ Redmi के Note 13 सीरीज के अंदर और Poco के सीरीज के अंदर एक नया सेटिंग ऐड किया गया है, वो है हमारा यहाँ पे OTG का, जो कि अक्सर आपने ऑक्सीजन ओएस में पहले नोटिस किया होगा, जिससे आप एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस को ईजिली कनेक्ट कर पाओगे इस सेटिंग का यूज करते हुए। बस OTG केवल आपको ऐड करने की ज़रूरत है, जो कि पहले नहीं हुआ करता था बट आ चुका है। और ऑन स्क्रीन फिंगरप्रिंट होने का एडवांटेज आपको एक और यहाँ पे देखने को मिलता है, जो कि यहाँ पे हार्ट रेट का फीचर्स, जो कि कितना एक्यूरेट है ये तो भाई कहा नहीं जा सकता, बट हाँ यहाँ पे जैसे ऑन होता है आप फिंगरप्रिंट की जगह अपना अंगूठा लगा दो और कुछ देर तक होल्ड करो, ये आपका हार्ट रेट है जो बता देता है। तो ये फीचर्स भी आपको देखने को मिलेगा ऑन स्क्रीन फिंगरप्रिंट होने के वजह से, जो कि आप इसे यूज में ला सकते हो। और मैंने इसे चेक किया है, पूरा हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट तो नहीं रहता, बट हाँ ओवरऑल कह सकते हैं कि ये ओके है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये ठीक ठाक है, but as a time pass के रूप में लेके चलना, इसे सीरियस में लेके मत चलना। साथ ही साथ अगर आपको लगता है ये फ़ोन थोड़ा स्टटर कर रहा है, लैग कर रहा है, स्लो फील हो रहा है, तो आप यहाँ पे रैम को बूस्ट कर सकते हो। आपके अलग डिवाइस में भी अलग अलग हो सकता है, बट नोट थर्टीन सीरीज में और Poco x6 series जो है उसमें आपको फोर, सिक्स और एट देखने को मिलेगा, या फिर आप चाहो तो इसे टर्न ऑफ भी कर सकते हो। और मल्टीटास्किंग के लिए फ्लोटिंग विंडो में आओ, साइड बार को आप ऑन कर दो, उसके बाद ये बार आपके सामने आ जाएगा, जहाँ से वन टाइम में आप दो टैब को ओपन करके आसानी से मल्टीटास्किंग का बेनिफिट ले पाओगे। और होम पे आते ही ये आपके बबल्स के रूप में स्विच कर जाते हैं साइड में, और इन पर टैप करने के बाद ये फिर से आपके सामने है जो आ जाते हैं। और इसे आप as a small window activate भी है जो कर सकते हो, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे जो सही लगता है। अनदर सेटिंग आपको देखने को मिलेगा वो है एडिशनल के अंदर ही जो है जेस्चर से रिलेटेड, जहाँ पे आप देखोगे कि बैक टैप का फीचर्स मिलता है। तो बैक टैप जो कि सबसे पहले हमें आईफोन में और पिक्सल में देखने को मिला, उसी हिसाब से कुछ शॉर्टकट आप सेट कर सकते हो, जैसे कि कैमरा लॉन्च होना है, कैलकुलेटर या साइलेंट करना फ़ोन को, या टॉक बैक वगैरह आप सेट कर सकते हो। तो अगर आपको बार बार साइलेंट करने की जरूरत पड़ती रहती है मीटिंग वगैरह के लिए, तो यहाँ पर आप सेट कर दो, और जब भी आप इस तरीके से डबल टैप करोगे तो आपका फ़ोन साइलेंट हो जाएगा। और ये ट्रिपल टैप का भी आपको ऑप्शन देखने को मिलता है, लेकिन हाँ समटाइम ये इरीटेट करता है, कभी कभी आप फ़ोन को टेबल पे रख रहे हो, वहाँ से उठा रहे हो तब भी ये एक्टिव हो जाता है, तो उतना एक्यूरेट नहीं है, बट हाँ काफ़ी हद तक ये आपको कई सारे काम कर देता है। अनदर फ्लैश लाइट का ऑप्शन है जो कि नाइट के टाइम में आपको काफ़ी हेल्प करेगा। यह पहले से ऑफ आता है, तो आप इसे ऑन कर देते हो और नाइट में लाइट चली गई, बाई चांस आपको टॉर्च या लाइट की ज़रूरत है तो आपको पहले अनलॉक करना पड़ेगा, ड्रॉ करना पड़ेगा, उसके बाद आपको जो फ्लैश लाइट यहाँ पे ऑन करना पड़ेगा। लेकिन ये अगर ऑन रहता है तो सिंपल पावर बटन को टू टाइम प्रेस कर दो, आपको यहाँ पे आ जाएगा, और एक बार फिर से प्रेस करोगे ये ऑफ भी हो जाएगा। यानी फ़ोन को ना ही अनलॉक करने की ज़रूरत है, ना ही कुछ आपको देखने की ज़रूरत है। सिंपल पावर बटन को टू टाइम आपको प्रेस करना है, आपका काम बन जाएगा। और आपने देखा है कि जो भी डिवाइस 120 को सपोर्ट करता है फिर 90 को सपोर्ट करता है, उसमें एक पंगा जरूर आता है कि बहुत सारे ऐसे एप्लीकेशन होते हैं जो कि आपके 60 पे ही रन करते हैं या फिर 90 पे रन करते हैं, 120 पे स्विच नहीं करते। इसकी वजह से कहीं-कहीं जगहों पे ऐप्स का यूज़ करते में आपको काफ़ी स्टटर और जीटर फेस होता है, स्पेशली यूट्यूब और बाकी अदर एप्लीकेशन में। जैसे कि अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊँ कि हमारा किस तरीके से काम करता है और इसे आप ठीक भी कर सकते हो, क्योंकि ये रेडमी के नोट थर्टीन सीरीज में स्पेशली फीचर्स दिया गया है। इसके लिए क्या करना है, आपको चेक करने के लिए सबसे पहले डेवलपर का सेटिंग ऑन करना है, और डेवलपर सेटिंग में भी कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं जो कि आप देख लेना। तो डेवलपर सेटिंग ऑन करने के लिए आपको यहाँ पे जो MIUI वर्जन है, आगे चल के हाइपर ओएस आ जाएगा, इसके ऊपर यहाँ पे लिखा हुआ आएगा, टैप करो, आपका डेवलपर सेटिंग ऑन हो जाएगा। ऑन होने के बाद बैक आ जाओ, नीचे की ओर आओ, एडिशनल के अंदर जाओ, यहाँ पे आपको दिखाई देगा डेवलपर सेटिंग। यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है हमारा एफपीएस मीटर, जो कि बताएगा कि कहाँ पे कौन सा एफपीएस आपको मिल रहा है, यानी रिफ्रेश रेट, जो कि आप देखो 120 और 60 पे स्विच कर रहा है। हाँ, इसमें वी ओ एन आर अभी तक इनेबल नहीं हुआ, लेकिन नेक्स्ट अपडेट में ये इनेबल हो जाएगा। तो जब आपका दिक्कत करे, वी ओ एन आर काम ना करे, तो इस सेटिंग को आप एक बार ऑन एंड ऑफ कर देना, उसके बाद आपके फ़ोन के अंदर ये भी एक्टिवेट हो जाएगा और आप कॉलिंग वगैरह आसानी से कर पाओगे। तो ये सेटिंग भी आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा।
और अगर आप बार बार फाइल ट्रांसफ़र करते हो पीसी से फ़ोन में, फ़ोन से पीसी में, तो बार बार आपको ऊपर से आके सेलेक्ट करना पड़ता है कि भाई हमें फाइल ट्रांसफ़र करना है, तो वो चीज़ आप परमानेंट यहाँ से डेवलपर की सेटिंग में सेट कर सकते हो फाइल ट्रांसफ़र पे, क्योंकि बाय डिफॉल्ट ये रहता है नो डाटा ट्रांसफ़र और इसमें आपका नॉर्मली चार्ज लेते रहता है पीसी से। बट आप बार बार करते हो तो इसे सेलेक्ट कर सकते हो, या फिर बार बार आप है जो फ़ोन से पीसी में इंटरनेट सेलेक्ट करते रहते हो तो ये आप कर सकते हो। तो इस तरीके से ये आपके काफ़ी हेल्प करेगा। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। अब रही बात, मैं बात कर रहा था 120 पे इनेबल करने का यूट्यूब वगैरह और वो एप्लीकेशन जो कि आपका रन नहीं करता। अब मैं आता हूँ यूट्यूब के ऊपर। अब आप यहाँ पे देखोगे कि यूट्यूब पे आते ही हमारा जो 60 पे स्विच कर चुका है और पूरा जब ई वाई वन ट्वेंटी पे रन कर रहा है और कोई कोई सिंगल एप्लीकेशन आपका 60 पे आता है ना, तो उस समय उतना अच्छा स्मूथ फील नहीं होता। लेकिन इसे आप है जो ठीक कर सकते हो क्योंकि स्पेशल सेटिंग दिया गया है। बस उसके लिए सिंपल आपको सेटिंग पे आना है, डिस्प्ले पे जाना है। यहाँ पे आप देखो कि आपको रिफ्रेश रेट का ऑप्शन मिल जाता है जहाँ से आप 120 तो कर रखे हो, बट यहाँ पे एक और एक्स्ट्रा सेटिंग दिया गया है apps using high refresh rate, इस पे आना है और जो एप्लीकेशन आपका काम नहीं कर रहा है 120 में ना, उसे आपको यहाँ पे फाइंड करना है, जो कि देखो ये ऑफ मोड में है, और ऑन कर देना है। उसके बाद आपका ये 120 उस एप्लीकेशन के लिए स्पेशली इनेबल हो जाएगा फोर्सफुली। तो आप देखो अब ये 120 पे आ चुका है, 60 पे स्विच नहीं करता है। जब मैं इसे होल्ड कर देता हूँ तब ये 60 पे हमारा जो चला जाता है, क्योंकि अब मैं इसे यूज नहीं कर रहा। बट जैसे मैं टच करूँगा और स्लाइड करूँगा तो ये 120 पे आ जाता है। तो इस तरीके से ये सेटिंग आपके काफ़ी काम आने वाला है यूआई को स्मूथ करने के लिए और 120 का हर जगह बेनिफिट लेने के लिए। साथ साथ रेडमी के Note 13 Pro सीरीज के अंदर और मे बी ये Poco X6 में भी होगा, एक एक्स्ट्रा फीचर्स दिया गया है जिसकी हेल्प से आप विदाउट रिंगटोन को कम या ज़्यादा किए हुए, वॉल्यूम को कम या ज़्यादा किए हुए अपने सिस्टम नोटिफिकेशन साउंड को कंट्रोल कर सकते हो। और ये काफ़ी यूजफुल और डिमांडिंग फीचर्स है जो कि अभी तक किसी भी ओल्डर डिवाइस में हमें देखने को नहीं मिला, लेकिन स्पेशली इसमें दे दिया गया है, जो कि मैं यहाँ पे एक्टिवेट कर रखा हूँ। और ये हाइपर ओएस में I know कि आज गया है, धीरे धीरे सभी को मिल रहा है, बट इसमें तो भाई ऑफिशियली दिया गया है, बस इसे आपको ऑन करने की ज़रूरत है। उसके लिए आपको आना है सेटिंग के अंदर, जैसे कि मैं ऑन कर रखा हूँ। उसके बाद साउंड एंड वाइब्रेट पे यहाँ पे एक सेटिंग मिलेगा कंट्रोल नोटिफिकेशन साउंड, जो कि पहले से बाय डिफॉल्ट आपका ऑफ रहेगा और इस तरीके से आपको तीन पैनल ही देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे बस आके इसे ऑन कर लेना है, आपका यहाँ पे है जो ये चीज़ें एक्टिवेट हो जाएगी और आप विदाउट रिंगटोन पर इफेक्ट डाले हुए अपने सिस्टम साउंड को कम कर सकते हो, बंद कर सकते हो। और मैं अक्सर बंद ही रखता हूँ अपने बाकी अदर डिवाइसेज के अंदर इस सेटिंग के होने की वजह से। साथ ही साथ बाकी अदर डिवाइस में आपने डॉल्बी का तो सेटिंग देखा होगा, बट इसमें थोड़ा सा डिफरेंट ऐड किया गया है जो कि थर्टीन सीरीज के अंदर है। सिंपली आना है आपको साउंड इफेक्ट के ऊपर और यहाँ पे आप देखोगे डॉल्बी का फीचर्स, जहाँ से इसे मॉडिफाई तो कर ही सकते हो, बट एक और ऑप्शन मिलता है ऑप्टिमाइज ऑडियो क्वालिटी, जो कि भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आपके ऑडियो लिसनिंग में ये काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट लाएगा। तो जब आप बाई करोगे थर्टीन सीरीज या एक्स सीरीज जो कि अभी लॉन्च हुआ है हाल फिलहाल में, तो उसमें ये सेटिंग को यूज जरूर करना, आपको कुछ ना कुछ चेंज देखने को मिलेगा और मे भी आपको ऑडियो काफ़ी पसंद आएगा। अनदर ट्रिक की बात करें तो ट्रिक नहीं है, ये फीचर्स है कि बहुत सारे डिवाइस जो कि Xiaomi के रिसेंटली लॉन्च हुए थे उन सभी में प्रॉक्सिमिटी सेंसर नहीं दिया गया था, जिसकी वजह से क्या होता था कि पॉकेट में डालो तो अपने आप है जो डिस्प्ले कई बार क्लिक होते रहते थे और कभी कुछ कभी कुछ ओपन हो जाता था।
बट इसे बचने के लिए यहाँ पे पॉकेट मोड दिया गया है, जिसके लिए आपको सिंपल आना है हमारे लॉक के ऑप्शन में, जो कि है ऑलवेज ऑन एंड डिस्प्ले, और यहाँ पे आपको दिखाई देगा पॉकेट मोड। इसे आप ऑन कर लेना। ये अगर आपका ऑन रहेगा ना, और जब भी आपका फ़ोन पॉकेट में पड़ा हुआ है और आप कहीं भी जा रहे हो, ट्रेवल कर रहे हो, हिल रहा है, डुल रहा है, तो आपका फ़ोन का लाइट अप नहीं होगा और ना ही कोई भी अनवांटेड टचेज होंगे, क्योंकि ये ऑप्शन ना होने की वजह से बहुत ज़्यादा दिक्कतें आती थी पुराने Xiaomi के डिवाइसेज के अंदर। लेकिन अब यहाँ पे ये चीज़ दिक्कत आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा, तो ये चीज़ आप ज़रूर ऑन कर लेना। अनदर काफ़ी इंपॉर्टेंट फीचर्स है उनके लिए जो कि गेमिंग ज़्यादा करते हैं। I know कि आप गेमिंग के लिए बाई कर रहे हो तो पूरे दिन गेम प्ले करने वाले हो। वैसे में क्या होता है कि जब भी आप नेटवर्क यूज़ करते हो सिम का, तो वैसे में सम टाइम नेटवर्क वीक होता है या कुछ भी होता है तो दिक्कत आती है, या फिर वाईफाई यूज़ करें और कहीं दूर चले गए तो रेंज कम होने की वजह से भी पिंग इशू आ जाता है। लेकिन यहाँ पे दोनों का कंबाइन करके आपको एक अच्छा स्पीड प्रोवाइड करने का सेटिंग दिया गया है, जिसके लिए आपको सिंपल आना है यहाँ पे सेटिंग पे और उसके बाद आना है वाईफाई पे, और यहाँ पे आपको दिखाई देता है नेटवर्क का सेटिंग, इस पे आना है और इसे आपको जो फुल्ली सेट कर देना है। और यहाँ पे आप देख सकते हो क्या लिखा गया है कि दोनों को कनेक्ट करके बोट स्पीड को आपको एक्यूरेट करके कंबाइन करके देगा, ताकि आपको जो कोई दिक्कत नहीं आएगा गेमिंग के टाइम में और बाकी अदर कामों में, और आपको एक अच्छा नेटवर्क कनेक्टिविटी मिलता रहेगा। तो ये पहले से बाय डिफॉल्ट आपका ऑफ रहता है, तो इसे ऑन जरूर कर लेना अपने फ़ोन का सेटअप कर लेने के बाद। एक एक्स्ट्रा सेटिंग बता रहा हूँ जो कि आपको बाई चांस से ज़रूरत पड़ेगी, लेकिन हाँ ये जानना जरूरी है और मैं भी कुछ लोगों को पता भी होगा, वो है आपका फ़ोन इन्फॉर्मेशन का चेंजिंग, जहाँ पे आप अपने वी ओ एन आर और बाकी सब चीज़ों को अपने हिसाब से कंट्रोल कर सकते हो। उसके लिए क्या करना है, सिंपल अबाउट फ़ोन पे आना है, उसका डिटेल्ड एंड इन्फो में जाना है और यहाँ पे आपको दिखाई देगा इंटरनल स्टोरेज। इस पर आप सिक्स से सेवन टाइप टैप करो, तब जाके आपका यहाँ पे फ़ोन इन्फॉर्मेशन वन टू और वाईफाई इन्फॉर्मेशन ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आने के बाद आप क्या कर सकते हो, जो भी सिम डलवा है वो ओपन होगा, दूसरा ओपन नहीं होता है। आप यहाँ पे अपने नेटवर्क टाइप को चेंज कर पाओगे, बहुत सारे टाइप यहाँ पे दिए गए हैं और इसका यूज तभी करना जब आपको लगे कि हाँ आपका नेटवर्क वीक है और आपको इसके बारे में जानकारी हो तो, अदरवाइज इसके साथ छेड़छाड़ ना करना। अदरवाइज पता चला कि आपने छेड़ दिया और आपके फ़ोन के अंदर नेटवर्क ही नहीं आ रहा है, तो ये चीज़ें आप मत करना, ठीक है। लेकिन मैं बता रहा हूँ अगर इन्फॉर्मेशन है, जानकारी है, तो इसे आप इजीली विदाउट किसी कोड को डाले हुए डबल टैप करके इंटरनल स्टोरेज पे ऑन कर सकते हो और यूज में ला सकते हो जो भी आप मॉडिफाइड करना चाहते हो। एक अनदर फीचर्स है विजेट से रिलेटेड, जो कि अभी पोको अगर आप एक्स सीरीज बाई कर रहे हो और उसमें हाइपर ओएस का अपडेट नहीं आया है तो ये उन पर डायरेक्टली आपको देखने को मिल जाता है, लेकिन आगे चल के जो मैं बता रहा हूँ वो आप फॉलो कर सकते हो। यहाँ पे आप देखोगे कि मैं टैप कर रहा हूँ तो यहाँ पे हमारा नया विजेट आ रहा है, लेकिन ओल्ड विजेट नहीं आ रहा। तो जब भी आप कोई थर्ड पार्टी डालते हो उसका अगर विजेट यूज करना चाहते हो तो वो यहाँ पे दिखाई नहीं देता, लेकिन उसे लाना कैसे, यूज में कैसे करना है, तो सिंपल आपको क्या करना है, विजेट ऑन करने के बाद नीचे आना है, जहाँ पे आपको दिखाई देगा ये वाला लिस्ट जहाँ पे ऑल फाइल लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करते ही नीचे आ जाएगा एंड्रॉयड विजेट, इस पर टाइप करो, ये पुराना वाला लुक आ जाएगा। और ये पुराना वाला लुक आपको दिखाई दे रहा है, ये पोको में आपका अभी नॉर्मली ऑन हो जाएगा, लेकिन जब पोको के अंदर हाइपर ओएस अपडेट हो जाएगा तब ये वाला फिर आना बंद हो जाएगा और ये विजेट दिखाई देगा, जो कि मैं अभी आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ। इसलिए अभी ध्यान में रख लेना ताकि बाद में दिक्कत ना आए।
ताकि आप ओल्ड एंड्रॉयड वाला विजेट्स एक्टिव करके यहाँ पे जो भी विजेट्स है उनका बेनिफिट आप ले सको। और एक और चीज़ अक्सर लोगों को नीड पड़ती है, क्योंकि जब भी नया फ़ोन खरीदते हैं तो बहुत सारे एप्लीकेशन DOWNLOAD कर लेते हैं कि कभी ना कभी काम में आएगा, और ऐसे में हमारे आइकन कई बार अरेंज नहीं होते हैं, बिखरे पड़े रहते हैं, तो उन्हें वन बाई वन करके इस तरीके से हमें अरेंज करना पड़ता है और दिमाग काफ़ी ख़राब होता है। बट यहाँ पर अगर आप चाहते हो कि सारे एक साथ लग जाए, मुझे उठा उठा के रखना ना पड़े, तो उसके लिए बस एक छोटा सा ट्रिक है जो कि काफ़ी ओल्ड ट्रिक है। बस आपको इस तरह से पिंग करना है, अपने फ़ोन को कुछ इस तरीके से सेक कर देना है और जितने भी आपके बिखरे हुए आइकन थे वो सारे अरेंज हो जाएंगे। साथ ही साथ दो और ट्रिक मैं आपको बताऊंगा जिसमें से दोनों काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। एक है आपका ऑटो ब्राइटनेस से रिलेटेड। बहुत सारे लोग हैं जो मैनुअल ब्राइटनेस यूज करना ज़्यादा प्रीफर करते हैं इनसाइड, लेकिन वैसे में क्या होता है कि जब जैसे कि ये मैनुअल है, अचानक से आपका ब्राइटनेस लो है और आपको बाहर जाना पड़ा, तो वैसे में आपका डिस्प्ले का ब्राइटनेस तो ऑटो बढ़ेगा नहीं क्योंकि आपने मैनुअल यूज कर रखा है, तो आपको फिर शैडो में जाना पड़ता है, फिर ब्राइटनेस को बढ़ाना पड़ता है सारी चीज़ें देखने के लिए, या फिर वहाँ पर आपको फिर मैनुअल से ऑटो पर स्विच करना पड़ता है। लेकिन एक सेटिंग है जिसका यूज करने के बाद आपको ऑटो पे स्विच करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सिंपल आप ऑटो ब्राइटनेस पे लॉन्ग प्रेस करो, आपका ये सेटिंग ओपन हो जाएगा ऑटोमेटिक ब्राइटनेस, जो कि ऑटो टू स्विच होता है। बट अगर आप मैनुअल यूज करते हो ना तो ये सनलाइट मोड को ऑन कर देना। वैसे में क्या होगा कि जब भी डायरेक्ट सन आपके फ़ोन के ऊपर पड़ेगा ना, तो आपका ऑटो ऑन हो या नहीं हो, ये ऑटो ब्राइटनेस आपका काम करेगा और ये बूस्ट कर देगा। ये मैनुअल में सिर्फ और सिर्फ सनलाइट में ही काम करता है, तो ये काफ़ी अच्छा और इंपॉर्टेंट फीचर है उनके लिए जो कि ब्राइटनेस को मैनुअल यूज करना पसंद करते हैं। जैसे कि मैं भी मैक्सिमम टाइम मैनुअल ही रखने की कोशिश करता हूँ, सम टाइम ही मैं ऑटो पे स्विच करता हूँ, तो ये भी आपके काफ़ी काम आएगा। और इसके बाद बहुत से लोग अपने फ़ोन के अंदर कई सारे ऐप्स डालते हैं ताकि कई भी चीज़ों को प्रोटेक्ट कर सके, लॉक कर सके। बट डोंट वरी भाई, आपने Xiaomi का फ़ोन बाय किया है, Poco का फ़ोन बाय किया है, तो ये सब कुछ आपको डिफ़ॉल्ट मिलता है, वो भी काफ़ी जगहों पे देखने को मिलता है। जैसे गैलरी, अगर आपको कोई भी चीज़ हाइड करना है, छिपाना है, फोटोज या वीडियोज, सिंपल गैलरी के अंदर आओ, इधर एल्बम पे स्विच करो, इसे लॉन्ग स्वाइप करो। लॉन्ग स्वाइप करते ही यहाँ पे इस तरीके से पासवर्ड सेट का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे जो भी आपको पासवर्ड रखना है यहाँ पे इस तरीके से ड्रॉ करो, नेक्स्ट करो, और हाँ मी अकाउंट अपना ऐड जरूर कर लेना ताकि आप पासवर्ड भूल जाओ तो मी अकाउंट की हेल्प से आप उसे फॉरगेट भी कर सको और रीसेट कर सको। अभी हमारा प्राइवेट एल्बम यहाँ पे खुल चुका। यहाँ पे आप देख सकते हो हाइड का फोल्डर ओपन हो गया है, जहाँ पे आप चीज़ें हाइड कर सकते हो। दूसरा तरीका है आपका मैसेज वगैरह हाइड करने का। अगर आप कहीं से चैटिंग वगैरह करते हो, कुछ इंपॉर्टेंट मैसेज है, चाहे पासवर्ड वगैरह जैसे आप हाइड करना चाहते हो, तो ये ट्रिक काम करेगा। बट आपके फ़ोन के अंदर गूगल मैसेज है तो उस पर ये काम नहीं करेगा। उसके लिए आपके फ़ोन के अंदर मी मैसेजिंग होना चाहिए। तो बस इसे आपको जो क्या करना है, ओपन करना है। ओपन करने के बाद इस यहाँ पे आपको लॉन्ग स्वाइप करना है बस, और जो पासवर्ड आपने डाला था लास्ट टाइम उसे आपको यहाँ पे डाल दो। यहाँ पे प्राइवेट आपका मैसेजिंग ओपन हो जाएगा और जो भी प्राइवेट मैसेज आप डालोगे वो आपके यहाँ पे हाइड रहेंगे, जो कि यहाँ पे आपको दिखाई देते हैं। तो ईजिली यहाँ पे चीज़ें जो आप हाइड वगैरह जो कर सकते हो, जो कि ये काफ़ी सेफ है।
अनदर ये सेम चीज़ आपको देखने को मिलता है फाइल्स के अंदर, यानी फाइल पे आप आते हो उसके बाद इसे आप लॉन्ग स्वाइप करते हो तो यहाँ पे आपको ये चीज़ें देखने को मिलती है और यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है वही पासवर्ड जो कि आपने डाला है। और यहाँ से फिर से आप कोई भी प्राइवेट फाइल को रख सकते हो फाइल मैनेजर के अंदर और फिर से आप वहाँ से अनहाइड भी कर सकते हो। तो तीन जगह आपको मिलता है प्राइवेट चीज़ों को छिपाने का। एप्लीकेशन वगैरह को छिपा सको तो उसके लिए सिंपल सिक्योरिटी पे आना है। यहाँ पे दिखाई देगा ऐप का नाम जो कि हाइड ऐप है, इस पर क्लिक कर देना, आपका पूरा ऐप का लिस्ट सामने आ जाएगा। जैसे कि मैंने दो को हाइड कर रखा है, बाकी को हाइड करना है इस तरीके से आप ऑन करते जाओ, ये सारी चीज़ आपकी हाइड हो जाएगी। अब इसे शो कैसे करना है तो इस तरीके से आप पिंग करो, सामने आ जाएगा। आप चाहो तो हाइड ऐप का नोटिफिकेशंस भी हटा सकते हो ताकि दिखाई ना दे, और उस पर आप चाहो तो एक और लेयर प्रोटेक्शन डाल सकते हो ऐप्स लॉक लगा के। तो ये चीज़ें भी आप यहाँ पे जो कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे मैं फिर से नया पासवर्ड सेट कर रहा हूँ, देखा कि आपने मैंने ड्रॉ किया और यहाँ पे ये चीज़ हो चुकी है। अब मैं यहाँ पे आऊँगा, ये आ गया, पासवर्ड से ओपन किया, नहीं हुआ, मैं ये डाल लेता हूँ क्योंकि फर्स्ट टाइम था। अब यहाँ पे फिर से मैं ओपन कर दूँगा, इस तरीके से ये काम करेगा। तो ये काफ़ी इजी टू यूज हो जाता है और आपके फ़ोन को काफ़ी हैंडी बनाता है। तो जितने भी मैंने बेसिक सेटिंग बताए हैं ना, ये सारी सेटिंग आपके फ़ोन के अंदर एक्टिव होने ही चाहिए अगर आप एक Xiaomi, Redmi या Poco के डिवाइस बाई कर रहे हो तो। और इनमें से कुछ ऐसे सेटिंग्स है जो कि पर्सनली Redmi के Note 13 सीरीज में देखने को मिलेगा, जैसे कि यहाँ पे आपका स्पेशल नोटिफिकेशन कंट्रोल का फीचर्स और यहाँ पे OTG वगैरह का फीचर्स। तो ऐसे कुछ कुछ फीचर्स हैं जो कि स्पेशल 13 सीरीज में दिया गया है। इस फोन के साथ आपको गेमिंग फीचर्स भी मिलता है, बट वो फीचर्स क्या कुछ है, कैसे काम करता है, किस तरीके से आप यूज में ला सकते हो, वो देखते हैं। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से एनिमेशन एंड साउंड जो कि देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। और यहाँ पे आप देखो पीछे जो स्टार जैसे डॉट डॉट दिखाई दे रहे हैं ना, वो मूव करते हैं मोशन के हिसाब से, जैसे आपका फ़ोन मूव होता है। तो ये चीज़ काफ़ी सही देखने में लगता है। उसके बाद आप इस प्लस पर टैप करके बाकी अदर एप्लीकेशन को ऐड कर सकते हो गेम के रूप में, या फिर आप यहाँ से रिमूव भी कर सकते हो, जो कि इधर रिमूव्ड है और इधर ऐड है। तो यहाँ से ऑफ कर दो, वो आपका रिमूव हो जाएगा, इधर से ऑन कर दो, ये आपका ऐड हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद हम इसे अगर बैक कर देते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा सेटिंग मिलता है कस्टमाइज करने का, परफॉर्मेंस बूस्ट करने का। जैसे कि यहाँ पे जीपीयू का सेटिंग है और यहाँ पे आपको एडिशनल सेटिंग, जहाँ पे क्लासिक है, आप चाहो तो प्रो मोड एक्टिवेट कर सकते हो या खुद से आप यहाँ पे सेटिंग को कस्टमाइज कर सकते हो। और डिस्प्ले के एज को आप चाहो तो डेट कर दो ताकि गेम इस तरह से खेलो तो यहाँ पे मिस टच ना हो। तो ये डेट करने का आपको एरिया मिलता है, जहाँ पे मीडियम, लार्ज, स्मॉल और नन भी देखने को मिल जाता है। बाकी यहाँ पे आप किस तरह से कलर रखना चाहते हो वो भी चीज़ आप यहाँ पे एक्सट्रीम, स्ट्रॉन्ग या ओरिजिनल वगैरह है जो चेंज कर सकते हो डिस्प्ले का। और यहाँ पे सेटिंग अगर आपका बिगड़ गया है तो आप यहाँ से रीस्टोर भी है जो कर सकते हो। और यह जीपीयू सेटिंग जहाँ पे आपको देखने को मिलता है पावर सेविंग, जहाँ पे आपका है जो पावर थोड़ा सा कम रहेगा, कंज्यूम करेगा और परफॉर्मेंस भी थोड़ा सा आपका डाउन रहेगा, यानी बैटरी को ये मेनली बचाएगा। और अगर आप बैलेंस पे रखते हो तो सब कुछ ओवर रहेगा। अगर आपको हाई परफॉर्मेंस चाहिए, यानी बैटरी ड्रेन हो तो हो, लेकिन गेमिंग में कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना, तो ये हाई परफॉर्मेंस मोड आपके लिए काम आएगा। और ये कस्टम आप खुद से मैनेज भी कर सकते हो, जहाँ पे बाकायदा ऑप्शन भी दिए गए हैं। तो ये काफ़ी अच्छा एक्स्ट्रा फीचर्स देखने को मिल जाता है Xiaomi के गेम टर्बो के अंदर। और पर्सनली आप यहाँ पे जो भी गेम ओपन करना चाहते हो उसे आप यहाँ पे सेलेक्ट करो और देखो किस तरह से टक टक आवाज़ आ रहा है, काफ़ी अच्छा लगता है। बाकी यहाँ पे ट्वेंटी बाकी यहाँ पे 88 बैटरी शो कर रहा है, यहाँ पे जीपीयू का लोड शो कर रहा है और यहाँ पे सीपीयू वगैरह का भी। तो इस तरीके से ये जो यहाँ पे चीज़ें शो करता है जो कि काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पे सेटिंग पे इन करते हैं तो गेम टर्बो का शॉर्टकट आपको रखना है या नहीं, गेम टर्बो के बाकी चीज़ें यहाँ पे आपको रिमूव करने का ऑप्शन मिल जाता है, बाकी अनइंस्टॉल करने का ऑप्शन मिलता है जहाँ से आप गेम को हटा सकते हो जो आपने DONLOAD कर रखे हैं, ठीक है, वन टाइम में इस तरीके से, तो तो आप बाहर से भी डिलीट कर सकते हो। उसके बाद इसका शॉर्टकट आप होम पे बना सकते हो और यहाँ पे आपको परफॉर्मेंस के ऑप्शन मिलते हैं जहाँ से आप चाहो तो इन्हें ऑन कर दो, जिससे आपका जो टच इंप्रूव होगा और वाईफाई का जो नेटवर्क कनेक्टिविटी है उसके जो डिले आते हैं ना पिंग वाले, वो भी प्रॉब्लम को ये काफ़ी हद तक रिड्यूस कर देता है। उसका डी एन डी, ताकि कॉलिंग से रिलेटेड आपको डिस्टर्बेंस ना हो या नोटिफिकेशन का, तो आप यहाँ पे इसे अपने हिसाब से कस्टम कर सकते हो ताकि गेमिंग के टाइम में ये सारी चीज़ें लॉक रहे और आपका पूरा फोकस है जो गेमिंग के ऊपर है जो हो सके। तो इस तरीके से यहाँ पे आपको ये सारे सेटिंग यहाँ पे देखने को मिलते हैं। और फॉर एग्जांपल मैं एक यहाँ पे गेम को ओपन करता हूँ, जैसे कि बी जी एम आई, ठीक है, ये ओपन हो रहा है, आवाज़ काफ़ी बेहतरीन लगता है, ऐसा लगता है ट्रांसफॉर्मर का मूवी चालू हो गया हो, मज़ा आ जाता है। इसके बाद यहाँ से इस तरीके से स्लाइड करेंगे तो ये हमारा गेम टर्बो, जहाँ पे आप मल्टीटास्किंग विंडो ओपन कर सकते हो ताकि आप गेमिंग के टाइम में कुछ और काम भी कर सको, काफ़ी इजी टू यूज हो जाता है। और एक साथ यहाँ पे दो तीन टैब ओपन कर सकते हो फ्लोटिंग विंडो के, जैसे कि आप मर चुके हो उसके बाद आप यहाँ पे मल्टीटास्किंग करो और गेम भी देखते रहो, या फिर अभी लोडिंग होने में टाइम है तो आप मूवी वगैरह प्ले कर लो यहाँ से और उनके मज़े आप लेते रहो। फिर से यहाँ पे आपको देखने को मिलता है बैकग्राउंड मेमोरी को क्लीन करने का, डीप क्लीन, ताकि पूरा फोकस आपका रैम का फ़ोन के गेम के ऊपर रहे। अनदर यहाँ पे आपको देखने को मिलता है नॉर्मल क्लीनिंग का ऑप्शन, और यहाँ से आप परफॉर्मेंस को थोड़ा सा और बूस्ट कर सकते हो इस तरीके से परफॉर्मेंस मोड ऑन करने के बाद। एपीएस दिखा रहा है कि बढ़ा देगा, ये एग्जाम्पल के रूप में एपीएस है, ऐसा नहीं कि आपका 76 है तो ये 120 कर देगा, नहीं, ये एग्जाम्पल शो कर रहा है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे डी एन डी का ऑप्शन आपको मिल जाता है ताकि कॉलिंग वगैरह डिस्टर्बेंस ना हो, स्क्रीन शूट है, स्क्रीन रिकॉर्डिंग है, सेटिंग है, ब्राइटनेस वगैरह बूस्ट करने का ऑप्शन है। उसके बाद यहाँ पे स्क्रीन लॉक है, कास्ट, वाईफाई, ब्राइटनेस स्लाइडर जो कि इधर आ जाता है। यहाँ पे वॉइस चेंजर, ताकि आप अगर टीममेट से बात करना चाहते हो अपने ओरिजिनल आवाज़ में नहीं, डिफरेंट आवाज़ में, यहाँ पे अलग अलग टाइप के आपको मिल जाते हैं, जैसे girl, robo, man, women, cartoon वगैरह, जो कि काम करता है। और साथ साथ यहाँ पे बैक आने के बाद आपको मिलता है टाइमर, कि आप ये सेट कर सको और देख सको कि भाई कितने देर में आपने गेम को प्ले किया है, कंप्लीट किया है। तो ये सारे गेम टर्बो के फीचर्स मिलते हैं जो कि आपके गेमिंग में काफ़ी ज़्यादा हेल्प प्रोवाइड करने वाले हैं। और एक और चीज़ मैं यहाँ पे आपको बोनस बनाना चाहूँगा, अगर आप जानना चाहोगे भाई मैंने यहाँ पे कैसे लिखा है Redmi Note 13 Pro and Poco X6, तो इसके लिए ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बस आपको अपने फ़ोन को अनलॉक करना है अगर आपका डिवाइस ए ओ डी सपोर्ट करता है तो। उसके बाद आपको आना है ऑलवेज ऑन के ऑप्शन पे, ऑलवेज ऑन, और यहाँ पे एक प्लस का साइन जहाँ पे आप खुद से पर्सनल इमेज डाल सकते हो, या फिर एक आपको एडिट करने के साइन मिलते हैं, जैसे कि ये रहा, यहाँ पे मैं टेक्स्ट जो भी है वो चेंज कर सकता हूँ और इस पर भी मैं चेंज कर सकता हूँ और यहाँ से उसके कलर भी बदल सकता हूँ, इसके डिजाइन से फॉन्ट्स वगैरह में भी बदलाव है जो यहाँ पे मैं ला सकता हूँ। देख सकते हो ना किस तरीके से ये जो चीज़ें चेंज हो रही है। तो इस तरीके से ये चीज़ें आपके जो काम करेगी, जहाँ पे आप बाकी टाइम एंड डेट वगैरह भी यहाँ पे ऐड कर सकते हो और मैनुअल कलर भी आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे आप जो चाहो वो रखो और बाकी चीज़ें आपको दिखाई देगी, ठीक है।
दिया गया है, जो कि शायद आपको बाकी द Xiaomi डिवाइस में देखने को ना मिले। तो आई होप कि आज का जो टिप्स एंड ट्रिक वाला वीडियो था आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगा और मे भी आप एक ओल्डर Xiaomi डिवाइस की वजह से रह चुकी हो तो इनमें से कई सारे ट्रिक आपको ऑलरेडी है जो पता होंगे, लेकिन आप न्यू हो या फ़ोन को ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं करते तो ये ट्रिक आपके काफ़ी काम आएगा। और हाँ, ये जितने भी ट्रिक मैंने बताए हैं आपके डेली लाइफ में यूज होने वाले हैं, तो सभी को सेट ज़रूर कर लेना अपने हिसाब से। और Xiaomi के डिवाइस में ये जो अकाउंट है इसे सेट ज़रूर कर लेना, क्योंकि अगर फ़ोन खो जाता है ना तो कोई भी विदाउट इसे बाईपास किए हुए एक्टिव नहीं कर पाएगा और इससे आपका फ़ोन काफ़ी हद तक सिक्योर रहता है। तो ये क्रिएट जरूर करना और क्रिएट करने के बाद पासवर्ड खुद मत भूल जाना, अदरवाइज पंगा आपके साथ ही हो जाएगा। तो पासवर्ड जरूर याद रखना। Okay, so thanks for watching, tata, bye bye.